स्टूडेंट्स, आज हम ग्रासलैंड मैनेजमेंट से और FODDER PRODUCTION से कुछ क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। तो PARAVET की डिजिटल क्लासेस से आपको ये कुछ क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं। आपके सामने प्रथम क्वेश्चन, विशेष रूप से केंचुओं की मीन्स अर्थवर्म्स की एक्टिविटीज से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम जैसे मिनरल्स से भरपूर रिच ऑर्गेनिक सब्सटेंस मीन्स कार्बनिक पदार्थ को क्या कहा जाता है? तो देखिए दिए गए ऑप्शंस में अर्थवर्म्स कौन सा बनाते हैं इनमें से, तो केंचुओं की बात आ गई तो यहां पर आंसर जाएगा वर्मी कंपोस्ट। अब इन सभी को समझ लेते हैं हम। देखिए ह्यूमस क्या होता है। ह्यूमस वे कार्बनिक पदार्थ होते हैं जो मिट्टी में पेड़ पौधों की पत्तियों से और कार्बनिक पदार्थों के विघटन से बनते हैं। मिट्टी को जो कालापन प्रदान करता है, उपजाऊपन प्रदान करता है, वो कार्बनिक पदार्थ ह्यूमस कहलाता है, जो मिट्टी की ऊपरी सतह पर पाया जाता है। और अधिकांश जंतुओं के, पादपों के मृत या फिर टूटी हुई जैसे पत्तियां हैं और कुछ अन्य अंगों से जो सूक्ष्म जीव हैं वो अप, अपघटित करके, उनको विघटित करके, उनको डिकम्पोज करके और ह्यूमस बनाते हैं। और ह्यूमस बहुत ही पेड़ पौधों के लिए बहुत ही एक, हम उनको फर्टिलाइजर्स, बहुत ही अच्छी श्रेणी का फर्टिलाइजर कह सकते हैं। तो ह्यूमस जो बनता है वो बैक्टीरिया फंगस के की एक्टिविटीज से बनता है और मिट्टी में पाया जाता है। और देखिए यहाँ पर वर्मी कंपोस्ट की बात करें तो वर्मी कंपोस्ट का सीधा सीधा संबंध है केंचुए की खाद से। केंचुए यानी अर्थवर्म, अर्थवर्म को किसानों का मित्र भी कहा जाता है। अर्थवर्म यानी केंचुए को मिट्टी की या मृदा की या धरती की आंत भी कहा जाता है, इंटेस्टाइन ऑफ सॉइल। तो मिट्टी को उपजाऊ बनाने में केंचुए का बहुत ही ज्यादा योगदान है। और केंचुआ क्या करता है, इन कार्बनिक पदार्थों को, जैसे हम ह्यूमस की बात कर रहे थे या और कोई कार्बनिक, इनको खा लेता है। खाने के बाद इनका डाइजेशन करता है। डाइजेशन से केचुआ जो फीसेज निकालता है, मीन्स केचुए के जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं जिनको बोलते हैं वर्मी कास्ट, उन्हें बोलते हैं वर्मी कास्ट। और ये वर्मी कास्ट है, चूंकि एक बार वो सेल्यूलोज है या कार्बनिक पदार्थ है वो उसके इंटेस्टाइन में, केंचुए के आहार नाल में वो डाइजेस्ट हो चुका, तो ये और भी ज्यादा उपजाऊ हो जाता है। बहुत ही सरल श्रेणी का, बहुत ही उत्तम श्रेणी का ये उर्वरक या कार्बनिक उर्वरक माना जाता है। फर्टिलाइज़र बहुत ही अच्छी श्रेणी का है, जिसमें नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस बहुत ही अच्छे अच्छे इसके अंदर तत्व पाए जाते हैं, जो कि पेड़ पौधों के लिए बहुत आवश्यक तत्व होते हैं। इसके बाद vermi casting means vermi compost बनाने की क्रिया को ही वर्मी कास्टिंग कहा जाता है, या फिर यूँ कहे कि केचुए की जो कास्टिंग्स होती हैं मींस फिशेज होते हैं, उनको कहते हैं वर्मी कास्ट। लेकिन यहाँ पर कास्टिंग लग गया तो ये एक एक्शन हो गया, बनाने की क्रिया हो गई। कंपोस्ट बेडिंग ये क्या होता है, जहाँ पर ये वर्मी कंपोस्ट बनाया जाता है, उस क्यारी को या उस एरिया को क्या बोलते हैं, कंपोस्ट बेडिंग कहते हैं। तो यहाँ पर humus, vermi compost, vermi casting और खाद्य बिस्तर मीन्स इन चारों का मतलब हमने समझा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्मी बेड। वर्मी बेड इस तरह से आ, आते हैं जो कि प्लास्टिक्स के और पॉलीथीन के इस तरह से बने हुए होते हैं, जिसके अंदर हम ऑर्गेनिक वेस्ट डाल करके, जैसे किचन से निकले हुए सब्जियों के कार्बनिक पदार्थ या बचा कुचा खाना, इस तरह के कार्बनिक पदार्थ जो मानव के उपयोग में लाने के बाद जो वेस्ट बच जाते हैं उनको डाल करके या पशुओं की खाद या गोबर से ये तैयार किया जाता है। तो इस प्रकार की क्यारी के अंदर खाद डाल करके या गोबर डाल करके उसमें नमी उत्पन्न करके पानी डाल करके बार बार बीच बीच में पानी डाला जाता है और केंचुओं को इसमें डाला जाता है। तो इस क्यारी नुमा संरचना को कहते हैं वर्मी बेड। और इसको चींटियों से बचाने के लिए कौन से रसायन का उपयोग किया जाता है? तो दिए गए ऑप्शंस में देखिए क्लोरोपाइरीफॉस, क्लोरपाइरीफॉस सबसे उत्तम आंसर है। क्लोरपाइरीफॉस, फॉस या फॉस्फेट, बात एक ही है। ये क्लोरपाइरीफॉस क्या है? ये ऑर्गेनोफॉस्फेट श्रेणी का एक इंसेक्टिसाइड है, कीटनाशी है। किस श्रेणी का है? ऑर्गेनो फॉस्फेट श्रेणी का। मीन्स जिस श्रेणी में मेलाथियोन पैराथियोन आते हैं उसी श्रेणी का ये कीटनाशक है और इससे ये चींटियों को बचाया जाता है। किसको? वर्मी बेड को। बाकी क्लोरामफेनिकोल नहीं हो सकता क्योंकि ये एंटीबायोटिक है, ग्रिसियोफुल्विन नहीं हो सकता, ये एंटी फंगल है। और यहाँ पर डीडीटी की और बात कर ले कर लेते हैं हम। डीडीटी का मतलब होता है dichloro diphenyl trichloro ethane, dichloro diphenyl trichloro ethane, ये फुल फॉर्म होती है। आजकल डीडी पर, डीडीटी पर यानी इस पाउडर पर या इस कीटनाशक पर भारत में प्रतिबंध लगा दिया गया है, लगाया जा चुका है और लगभग पूरे विश्व में प्रतिबंधित हो गया है अभी। तो ये डीडीटी जो है ये एक ऑर्गेनोक्लोरीन श्रेणी का है, ऑर्गेनोक्लोरीन श्रेणी का है, कीटनाशक है और इसका उपयोग प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध के आसपास जो मच्छर हैं इनको मारने के लिए काफ़ी किया गया, काफ़ी राहत भी मिली, मलेरिया से रोकथाम भी हुई काफ़ी, लेकिन चूँकि ये फैट के साथ जुड़ जाता है तो शरीर में ये जाकर के और स्थायी रूप से संग्रहित हो जाता है। मीन्स एक तरह से नॉन बायोडिग्रेडेबल है, अजैव निम्नीकरणीय कीटनाशक है और भारतीय लोगों में इसकी सांद्रता बहुत ज़्यादा पाई गई इस वजह से। और फिर इसमें कई नुकसानदायक चीज़ें, ये कैंसर भी पैदा करता है, डायबिटीज़, हार्ट डिजीज, बहुत सारी एबनॉर्मेलिटीज पैदा करता है, बहुत सारी समस्याएँ उत्पन्न करता है, इसलिए इस पर रोक लगा दी गई डीडीटी पर। हालाँकि इसकी खोज पर उस समय जब तत्कालिक लाभ हुए थे उस समय नोबेल प्राइज दिया गया था इनके खोजकर्ता पर, डीडीटी के खोजकर्ता पर। तो देखिए यहाँ पर ये हमने सेकंड वाला आंसर किया, यहाँ पर क्लोरोपाइरीफॉस इसका आंसर है। बात करते हैं हम ल्यूसर्न की, तो ल्यूसर्न क्या होता है? ल्यूसर्न को कहते हैं रिंजका। ल्यूसर्न को क्या कहते हैं? रिंजका। और रिंजके के बारे में आप काफी जानते होंगे। रिंजका लेग्यूमिनस एक क्रॉप है, एक फोडर क्रॉप है, एक चारे की फसल है जिसको पेड़ जिसको पशुओं को खिलाया जाता है और प्रोटीन का बहुत ही अच्छा स्रोत है क्योंकि ये लेग्यूमिनस या फेबेसी कुल का ये पौधा है। और इसका जो बॉटनिकल नेम होता है वो होता है मेडिकागो सेटाइवा, मेडिकागो सेटाइवा रिंजका। और इसको एल्फा एल्फा घास भी कहते हैं, एल्फा एल्फा घास। अब यहाँ पर असंगत चुनना है, मतलब गलत चुनना है, तो देखिए यह एक उच्च प्रोटीन प्रतिष्ठा वाली फसल है, मींस हाई प्रोटीन क्वांटिटी, बिल्कुल सही बात है। इसमें 11% डीसीपी पाई जाती है, बहुत अच्छी बात है, होती है इतनी तो। ये फेबेसी, फेबेसी कुल किसको बोलते हैं? लेग्यूमिनेसी, लेग्यूम्स को फेबेसी, यानी जो मिट्टी के अंदर जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने के काम करते हैं, जो पादप जो द्विबीजपत्री होते हैं उनको लेग्यूमिनेसी या फेबेसी में रखा जाता है। इसका काफी जो चारे हैं अपने, जैसे ल्यूसर्न है, बरसीम है, गुआर है, चौड़ा है, मूंग है, राजमा है, इस तरह के जो क्रॉप्स हैं ये लेग्यूमिनेसी में ही आते हैं। आगे हम बात करते हैं किंग ऑफ फोडर भी कहा जाता है, तो ये बात गलत है क्योंकि ये तो क्वीन ऑफ फोडर है ल्यूसर्न, तो किंग ऑफ फोडर नहीं कहा जाता, तो ये वाली बात रॉन्ग है। ल्यूसर्न को तो क्या कहा जाता है? क्वीन, ये रानी है, चारों की रानी, क्वीन ऑफ फोडर कहा जाता है, F O double D E R S, fodders. तो ये क्वेश्चन हुआ। नेक्स्ट हम करते हैं, एक जलीय फर्न है, फर्न का मतलब एक टेरिडोफाइट पौधा है जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्या होता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन, मतलब मिट्टी के अंदर नाइट्रोजन को स्थिर करना ही नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहलाता है। अब ज़्यादा डिटेल में नहीं जा करके हम इसका आंसर निकालते हैं। देखिए यहाँ पर नॉस्टॉक है, ये नहीं है, एजोला है, एजोला। तो एजोला एक फर्न है जो क्या करती है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण। देखिए एजोला के बारे में काफी चीजें हैं। एजोला आजकल बहुत प्रचलित हो रहा है किसानों के लिए, पशुपालकों के लिए, जो पशुपालक अपने पशुओं को अच्छी गुणवत्ता का प्रोटीन नहीं दे सकते, उनके लिए एक विकल्प आहार के रूप में एजोला उनके खाने में मिलाया जा सकता है, उनके चारे की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए, प्रोटीन का कंटेंट बढ़ाने के लिए। और देखिए एजोला को पैदा करना या उसकी कल्चर करना, उसकी खेती करना भी बड़ा आसान है। एक क्यारी के अंदर काफी सारा गोबर और पानी इस तरह से मिलाया जाता है, उसमें एजोला के सीड्स डाले जाते हैं, एक जलीय फर्न है। और एजोला ये प्रकाश संश्लेषण करके एक प्रोटीन उत्पन्न करता है, काफी अच्छी प्रोटीन होती है एजोला में, और इसीलिए इसको ग्रीन गोल्ड भी कहा जाता है। एजोला को क्या कहा जाता है? ग्रीन गोल्ड। काफी अच्छा चारा है, यानी उच्च प्रोटीन युक्त आहार। तो ये वैकल्पिक रूप में हम कंसंट्रेट के रूप में इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं और पशुओं का उत्पादन बढ़ा सकते हैं, अच्छा दुग्ध उत्पादन होगा एजोला के इस्तेमाल से। तो ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण भी करता है। नेक्स्ट है, सामान्यतः यह रोग बाजरे की फसल में होता है और इससे मृदु रोमिल आसिता मीन्स डाउनी मिल्ड्यू, इंग्लिश में कहते हैं इसे डाउनी मिल्ड्यू। ये डिजीज है बाजरे की। बाजरा मीन्स परमलेट, बाजरा जो कि <clears throat> एक खरीफ की फसल होती है, ग्रेमिनी कुल की, काफी हाइट होती है, उसी की बात कर रहे हैं हम। इसमें कौन सा रोग है? हरित बाली रोग। इस हरित बाली रोग को एक नाम और दिया जाता है ग्रीन ईयर डिजीज, हरे कान रोग या मृदु रोमिल आसिता भी कहते हैं। देखिए जैसे ये बाजरे की हम यूं माने कि ये मान लीजिए इस कलर की ये बाजरे की क्या है, बाली है। इस बाली में इस तरह से बाजरे ऐसे हरे हरे कलर के ऐसे हो जाते बड़े बड़े। और ये किस कारण से होता है? एक फंगस से होता है। अरे फंगस का नाम है इसमें से आपके सामने दिया गया है स्क्लेरोस्पोरा ग्रेमिनिकोला। इस फंगस से ये रोग होता है। पत्तियों में टेढ़ापन आता है और रोग कारक हो गया ये स्क्लेरोस्पोरा ग्रेमिनिकोला। तो ये बहुत ही फेमस रोग है बाजरे का। नेक्स्ट क्वेश्चन, चारों का राजा किंग ऑफ फॉडर किसे कहा जाता है?
FODDER, king of fodder किसे कहा जाता है? चारों का राजा। तो यहाँ पर देखिए बरसीम, बरसीम को चारों का राजा कहा जाता है। एल्फा एल्फा घास तो रिंज का होता है, दो जगह आ गया, रिंज के को इंग्लिश में ल्यूसर्न कहते हैं, L U C E R N, lucerne कहते हैं। तो यहाँ पर ये तो एक ही बात होगी, बरसीम है किंग ऑफ फॉडर। और अभी थोड़ी देर पहले हम हमने बताया आपको, ये है क्वीन और ये है किंग। बॉटनिकल नेम देख लें, बरसीम का होता है ट्राइफोलियम एलेक्जेंड्रिकम। नेक्स्ट क्वेश्चन, बरसीम का वैज्ञानिक नाम बिल्कुल आ गया जो हमने अभी अभी बताया जस्ट। बरसीम का वैज्ञानिक नाम का मतलब बॉटनिकल नेम या साइंटिफिक नेम या बाइनोमियल नेम या द्विनाम पद्धति के आधार पर क्या नाम दिया जाता है इसका, तो इसका दिया जाता है ट्राइफोलियम एलेक्जेंड्रिकम। ये नाम है ट्राइफोलियम एलेक्जेंड्रिकम। और मेडिकागो सेटाइवा किसका है, ये अभी अभी हमने पढ़ा था, ये रिंजका का नाम है, ये बरसीम का नाम है, ये दो ये दोनों ही क्या है, लेग्यूमिनेसी कुल के बहुत अच्छे चारे हैं, पशुओं को खिलाए जाते हैं। पेनिसिटियम ये बाजरे का नाम है। तो आपको कुछ बॉटनिकल्स नेम जो फेमस है चारा फसलों के वो तो आने ही चाहिए। नेक्स्ट है लोबिया से संबंधित असंगत कथन चुनिए। लोबिया मतलब काउपी, काउपी को ही लोबिया कहते हैं। तो बाइनोमियल नेम इसका विग्ना अंगुइकुलेटा बिल्कुल सही है। फैमिली लेग्यूमिनेसी या फेफेसी ये भी ठीक है। और इसको ब्लैक आई बीन्स भी कहा जाता है, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी गलत नहीं है। मीन्स यहाँ पर आपको ये तीन जो जानकारियां दी हैं ये लोबिया के बारे में दी हैं। विग्ना एंगुइकुलेटा इसका नाम होता है, इसको फेबेसी कुल में रखा जाता है और साथ ही साथ इसको ब्लैक आई बीन्स भी कहा जाता है। तो ये बात हो गई। Next question, Leucaena leucocephala, Leucaena leucocephala ये क्या होता है? ये होता है सुबबूल, हिंदी में इसको कहते हैं, नाम है इसका सुबाबुल या सुबबूल, सुबबूल, सुबबूल। तो क्या है ये, एक पेड़ होता है लेग्यूमिनेसी कुल का, मीन्स बबूल की तरह ही होता है सुबबूल। इसमें लंबे लंबे से फलियां आती हैं इस तरह से चपटी, जिनको स्थानीय भाषा में पातड़ी कहा जाता है इस तरह से। इनको क्या है, कई बार पशु खा लेते हैं, काफी टॉक्सिक होती है ये। तो इसमें कौन सा एनएफ पाया जाता है, तो देखिए ल्यूसिनोल बिल्कुल है ये, माइमोसिन बिल्कुल माइमोसिन पाया जाता है, ये तो एग्ज़ाम में पूछा गया क्वेश्चन है, सुबबुल में कौन सा एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर पाया जाता है? एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर होता क्या है? वे रासायनिक पदार्थ जो कि पशुओं के चारे में या खाद्य पदार्थों में उपस्थित होते हैं, उनके आ, उनके शरीर के लिए हानिकारक होते हैं, विषैले होते हैं अथवा उनके शरीर पर जहरीला प्रभाव उत्पन्न करते हैं अथवा उपापचय में बाधक होते हैं अथवा ये नुकसानदायक होते हैं, उनको कहते हैं एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर। और हमें इन एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर्स को हटाना पड़ता है, अगर ये नहीं हटाए गए तो पशु के शरीर में ये नुकसान पैदा करते हैं। यदि हम हटाते नहीं हैं इनको तो कोई ट्रीटमेंट करना पड़ता है, जैसे हीट ट्रीटमेंट कर दिया हमने या फिर हटाने का तरीका यही है, रासायनिक उपचार कर दिया, उनको उबाल दिया, गर्म कर लिया या फिर आ, <clears throat> उनको सुखा लिया। तो यहाँ पर जैसे ये ये सुबबुल की पत्तियों को यदि सुखाकर खिलाते हैं तो ये जो एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर है ये हट जाते हैं। तो ये इसी का बॉटनिक ये केमिकल नेम है, मीन्स आईयूपीएसी नाम है। तो यहाँ पर उपरोक्त सभी आएगा आंसर। ये सभी क्या पाए जाते हैं, एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर के रूप में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है कैमल क्रॉप किसे कहा जाता है? कैमल क्रॉप कहा जाता है ज्वार को। ज्वार का जो बॉटनिकल नेम है ये है सोरघम वल्गेयर, सोरघम वल्गेयर या बाइकोलोर, बाइकोलोर। बहुत अच्छी फ़सल है ज्वार, बाजरे से ज्यादा पौष्टिक होती है, इसकी कड़बी में डीसीपी बाजरे से ज्यादा होता है। और ज्वार की हम बात करें, इसे कैमल क्रॉप कहते हैं, इससे बहुत अच्छा साइलेज बनाया जाता है। फ़र्स्ट नंबर पे जो साइलेज बनता है सबसे अच्छा बनता है मक्का से, और सेकंड नंबर पे आता है ज्वार। टॉप पर मेज, सेकंड पर ज्वार। अब बात करते हैं हम रिंजके की, तो रिंजके और बरसीम की तो काफी बात कर चुके हैं। ट्राइफोलियम एलेक्जेंड्रिकम और मेडिकागो सेटाइवा दोनों लेग्यूमिनेसी है, दोनों ही प्रोटीन युक्त चारे हैं। सौंफ जो होती है, जैसे इसका वानस्पतिक नाम वैसे काम का नहीं है, फोनिक्यूलम वल्गेर, और सौंफ का चारा की फ़सल से कोई लेना देना नहीं है। Central fodder seed production farm कहाँ स्थित है? यानी चारे के बीज का उत्पादन फार्म कहाँ स्थित है? केंद्र का। और केंद्र का है तो ये जरूर आईसीआर के अधीन आएगा, आईसीआर के अंडर में आएगा। तो ये स्थित है हेसारगट्टा में। हेसारगट्टा कहाँ है? बेंगलोर। बेंगलोर के अंदर है, कर्नाटक में। बेंगलुरु में ये हेसारगट्टा स्थित है। हेसारगट्टा से आपको एक क्वेश्चन और तैयार होता है। यहाँ पर सेंट्रल फ्रोजन सीमन यानी केंद्रीय सेंट्रल फ्रोजन सीमन इंस्टीट्यूट भी है। सेंट्रल फ्रोजन सीमन इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? हिसारगट्टा में। देखिए जामडोली यहाँ पर नहीं है, ये Jaipur में यहाँ पर यहाँ पशु आहार संयंत्र है राजस्थान का, और सॉरी यहाँ पर पशु पोषण संस्थान है जामडोली Jaipur में, और post graduate institute of veterinary science है। झांसी का नाम हम लेते हैं तो झांसी उत्तर प्रदेश में यहाँ इजी फ्री है, आई जी एफ आर आई। इसकी फुल फॉर्म होती है Indian grassland and fodder research institute. भारतीय चारा एवं चरागाह चरागाह अनुसंधान केंद्र कहाँ है? झांसी में। मखदूम की हम बात करते हैं मथुरा की, तो यहाँ गोट का है C I R G, central institute of for research on goat, यानी केंद्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र है मखदूम मथुरा में। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आया है इसका आंसर होगा सरगट्टा, बीज का जो केंद्र का फार्म है। अब हम बात करते हैं जीफ्री की स्थापना कब हुई। जीफ्री का मतलब Indian grassland and fodder research institute, इसकी स्थापना हुई थी 1962 में, उन्नीस सौ बासठ में। सत्तर से हम बात करें तो यहां से शुरुआत होती है व्हाइट रिवॉल्यूशन की, यानी श्वेत क्रांति की शुरुआत हुई थी, श्वेत क्रांति। इसी को हम दुग्ध क्रांति भी कहते हैं, इसी को हम ऑपरेशन फ्लड भी कहते हैं। शुरुआत हुई थी उसकी 1970 से। और वर्गीस कुरियन जो थे वो इसके जनक थे। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जीव नहीं है? नहीं है पूछा है, तो एनाबीना तो है, नोस्टॉक भी है, एजोटोबैक्टर भी है, ये सहजीवी हैं, सिम्बायोटिक। यहाँ पर स्यूडोमोनास ये होता है बैक्टीरिया, ये जीवाणु होता है। स्यूडोमोनास का हम मेडिसिन के हिसाब से यूज देखें या इसकी इंपॉर्टेंस देखें या इसका एक क्वेश्चन देखें कि ये कहां पर आता है, तो ये नीले रंग की पस पैदा करता है स्यूडोमोनास बैक्टीरिया।
तो यहाँ पर ये क्वेश्चन हो गया, इसमें ये बैक्टीरिया नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करता। चंद्रसूर के बारे में क्या गलत है, असंगत कथन बताना है। बॉटनिकल नेम है लेपिडियम सेटाइवम, बिल्कुल ठीक है, लेपिडियम सेटाइवम है, इसे एल्यूबीज भी कहते हैं, ठीक है, एल्यूसीड भी कहते हैं इसको, इसका उपयोग गाउट में किया जाता है, ठीक है, ये भी तीनों तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी चंद्रसूर के बारे में नॉलेज दे दिया। ये सोलेनेसी कुल का सदस्य, ये गलत बात है, यानी आंसर यही हो गया। सोलेनेसी तो वो सब्जी कुल है जिसमें आलू, टमाटर, ठीक है, सब्जियां आती हैं, भिंडी। निम्न में से बाजरे की किस्म कौन सी है? तो दिए गए ऑप्शंस में ये सभी क्या है, बाजरे की यानी पर्ल मिलेट की वेराइटीज हैं, किस्म है। देखिए किस्म जो है इसके लिए हम इंग्लिश वर्ड यूज करते हैं वेराइटी, और ये ज़्यादातर फसलों की और पेड़ पौधों की होती है। और जो नस्ल है हिंदी में वो हम एनिमल्स के लिए ये शब्द यूज करते हैं, नस्ल और किस्म। Thank you for watching this video.